नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका कभी-कभी भाग ये रूठ जाता है और रूठेवे किस्मत को मनाने के लिए रूठेवे भाग को एक बार फिर से उनका साथ पाने के लिए हम बहुत तरह के प्रियोग करते हैं पर आज हम आपके साथ एक छोटा सा प्रियोग साजा करेंगे चाभी और ताले का वैसे तो आपने बहुत सारे चाभी ताले का प्रियोग किये होंगे लेकिन आज जो हम आपको बताएंगे उसका रिजल्ट आपको एक बार में ही मिलेगा बस सच्ogene दिल से आपको ये प्रियोग करना होगा आपको चाहिए होगा एक ताला और चावी लेकिन सर्थ ये है कि ये ताला चावी खुला नहों आपको खुद से नहीं खोलना है कोई भी नया ताला मार्किट से बढ़ा छोटा माईने नहीं रखता आप खरिद कर ले आईए यहां तक की दुकंदार भी उस ताला चावी को नहीं खोलेगा यानि न्यू ही आपको ब्रैंड न्यू ले लेना है और बिना खुला हुआ ताला याद रखिए अब इसको ले आईए खुद से भी नहीं खोलना उनको भी नहीं खोलने देना बस आपको खरिद कर बंद ताला और चावी ले आना है लाकर रात में आप सोते समय अपने सिराहने यानि कि तक्ये के पास आप इसको रख कर सो जाए अब आपके मन में ये प्रश्ण होगा कि ये प्रियोग किस दिन करें दिए ये प्रियोग आप किसी भी सुक्र बार की रात या सनी बार की रात कर सकते हैं रवी बार की रात भी कर सकते हैं और अगर आपको लग रहा है कि हम दो तीन दिन लगातार करें तो कभी भी आप कर सकते हैं तीन दिन लगातार भी तो आप ताला चावी जो बंद है उसको अपने माथे के पास रख कर सो जाईए अब ये ताला स्टील का पीतल का किसी भी चीज़ का हो इसके अभी यहाँ पर कोई नियम नहीं है सोने के बाद अगले दिन सुबा उठिये ताला चावी को उठा कर आप अपने घर के पुजा स्थान पर रख दें इसके बाद स्नान बिगरा करके फ्रेश हो लें फ्रेश कपड़े पहल लें पास के किसी भी सिब जी के मंदिर में चले जाईए एक लोटा जल लेकर सिबलिंग पर जल अरपीत कर दें और जो ताला चावी है उसको आप सिब जी के मंदिर में कहीं भी आप अपने उपर से तीन बार उतार कर उल्टा वारना है ठीक है आप दैना या बाया कोई भी हाथ में रख लें उल्टा उतार कर आप सिब जी के मंदिर में कहीं भी अंदर में आप कहीं साइड में रख दें जब ये काम करें कोई देखे नहीं टोके नहीं ऐसे ही आपको चुपके से करना है और सिपजी के मंदिर में जवाप रखिएगा तब वैसे तो भगवान को पीट नहीं दिखाये जाते हैं लेकिन आप ताला मत देखिएगा ताला को मत देखिएगा और वहां से निकल आए बं आगे को किसी ने बांध दिया है आप बीमारियों से परेसान है आपको लगता है दवाईयां सूट नहीं करती आपको लगता है कि जीवन में किसी ने टोने टोटके करवाए हैं या कैसा भी दोस हो आज हम आपको तांतरिक प्रयोग बताएंगे ताले चाभी का लेकिन घवरा सकते हैं सभी और मंगल वार तिनों में से किसी दिन कर लें वैसे सनिवार के दिन करें तो अच्छा है और वो सहती को भी कर सकते हैं तो चलिए आज हम आपको ताले का चाभी का महाँ पडियो जो आपके जीवन की मुस्किलों से आपको बहार निकालेगा चलिए समझते हैं आपके घर के खुसियों को बांद कर नदी में फेक देते हैं और फिर आप लाग प्रयास के बाद भी खुस नहीं रह सकते हैं ऐसे में एक महा परियोग करें कैसी भी समस्या है बीमार ही क्यों ना हूँ एक छोटा सा काम करना है आप कहीं भी नदी के पास जाएं या फिर किसी ऐसे जगह जहां पर आपको लोग टोके नहीं देखे नहीं और फिर एक ताला चावी आपको लेकर जाना है और ताला आपको यहां पर देखिए बंद करने वाला सिस्टम नहीं है यहां पर हम आपको महा पर बता रहे हैं ताला खुलावा होगा ताला अलग रखिए और चा सिद्ध मंत्र है आपको बहुत समल कर सांथ दिमाग से पढ़ना है और बिल्कुल पॉजिटिव एनर्जी के साथ ताकि आप जो पढ़ें वह आपको आपके लिए चार चांद में लगा वैसे तो इस मंत्र को 108 बर पढ़ना है लेकिन हो सकता आप 108 बर ना पढ़ पाएं क्यों सामने स्क्रीन पर मंत्र आएगा आप उसको देखेगा मंत्र है ओम काला ताला काली लाई ब्रंभाब सिवने कुंजी लगाई चार खटक के कुंजी मारे रोग दो सब तुरंत जारे दुहाई बेमंती काली कट कट जिवा काली समाच है यह मंत्र सामने स्क्रीन पर देखें इस मंत्र को कम से कम पांच बार बोलें, मन में बोल सकते हैं, जरूरी नहीं कि बोल के ही बोलना है, क्योंकि बोलने से कुछ गलती भी हो जाती है, लेकिन जब आप मन में बोलते हैं, तो तुरूटी की गुंजाइस नहीं रहती है, आप किसी कागज पर लिखकर ले जाईए ग अपने सर से उतार लें कितने बार एक बार या तीन बार उतार लें अब फिर इस चावी को ताले उठाईए ताला को और इसी चावी से ताला को बंद कर दें और ताले को आप मिट्टी में गढ़ा करके भी दबा सकते हैं या फिर आप फेक दें जो चावी उसको भी दबा दे और इसके बिना पीछे मुड़े आपको घराना है याद रखिए बिना पीछे मुड़े उसको देखियां का नहीं मुड़ूर कि कोई भी आवास दोकी इहां हो कैसे भी हो तंद्र कृया सब में इसके बाद कोई आपके उपर नहीं कर पाएगा अगर आपको इमर्जन्सी हो तो किसी भी दिन कर सकते हैं लेकिन टोका टोकी ना हो इस बात का आपको ध्यान रखना है अब हम आपको एक और प्रयोग वताएंगे देखिए आपको इसके लिए भी सुक्रबार का दिन चुनना है आप सुक्रबार को ताला खरिद कर ले आएं मार्केट से लेकिन इस ताले को खोलना नहीं है ठीक है तो नया ताला जैसे दुकान में वैसे लिए दुकंदार भी खोल कर नहीं दिखाएगा ताला चावी बंद ताला और चावी चोटा बड़ा मैंने नहीं रखता आप लेकर चले आएं सुक्रबार को रात में सोने के पहले अपने सिरहने यानि जहां पर आप सोते हैं तक कि एक आसपास टेबल पर या बेटके आसपास कहीं पर रखते हैं अगले दिन यानि सनी बार के दिन इस ताला चावी को आप उठाएए और ले जाकर चुक्के से सुबह उठीएगा कोई देखे नहीं टोके नहीं और पीपल के नीचे रख दे बिना पीछे मुड़े घर आजाए अगर पीपल का पेड़ना हो तो किसी भी मंदिर के सिड़ी बंधी किस्मत खुल जाएंगे और जीवन के मुख्य दर्वाजा है में डोर है वो पूरे घर का आत्मा है आप ऐसा कह सकते हैं कि यहां पर सही डिपेंड करता है आप कैसे रहें वास्तू सासर में कहा जाता है कि घर का मुख्य दर्वाजा आपके घर में लक्षमी को लाने का और खुसहाली आने का रास्ता होता है लेकिन आपके घर में लंबे समय तक अगर नकात्मक उर्जा का राज है परिसानिया है बिमारिया है धन टिकता नहीं तो एक बार अपने घर के मुख्य दरवाजे को जरूर ठीक करने का प्रयास करें कहीं वास्तू के बिप्रीत कुछ ऐसी चीजे तो आपने नहीं रग दी जो आपके जीवन में मुश्किलें को बढ़ा रहा है घर के मुख्य दरवाजे पर ऐसी कोई विवस्तू न रखिये जो जीवन की मुश्किलें को बढ़ा है अब कुछ नियम है वास्तू में जैसे कि घर का दरवाजा अगर पूरा नहीं खुलता है या फिर खुलने में रुकावट होती है तो ऐसे घरों में लक्षमी आने में भी में रुकावट होती है अर्थिक समस्याब नहीं रहती है इसलिए अपने घर के मुख्य दरवाजे को बाधा रहित और साफ रखें दूसरी बात कई बार होता है मुख्य दरवाजे पर कैक्टस कांटेदार पौधे लगा देते हैं पर वास्तू कहता है यह कि नकायात्मक उ मुख्य दरवाजे को बिल्कुल साफ रखें आइना भी मत लगाईए क्योंकि सकात्मक एनरजी घर से बाहर चली जाएगी इसलिए अगर आइना लगाना भी है तो आप ऐसा लगाएं कि मुख्य दरवाजे से आने वाली एनरजी कांट से टकड़ा कर घर में फैल जाए पॉ दूसरी बात स्वस्तिक का निसान सुमंगल परतीक चिन घर के मुख्य दरवाजे के बाहर की तरफ से लगाएं और भगवान की तस्वीर जब लगाना हो खासकर गनेजी के तो अंदर की तरफ से लगाएं क्यों इनकी पीठ में दरिता का बास है जूते चपल का धेर मुख् बाजन से ज्यादा बड़ा और खुबसूरत सजा कर बनाए रखें तो उतना ही आपका भागे साथ देगा फिलाल भी दालेंगे जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमिंट में हरहर महादेव चरो लिखें धन्यवाद